ज्ञान सुधा सक्सेस साथी चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आइए आज हम करते हैं जैम केमिस्ट्री के रिएक्शन मैकेनिज्म से रिलेटेड एमसीक्यूज। जो पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे है वो ये पूछा है कि एक्स, वाई और जेड क्या है, ये पूरा रिएक्शन सीक्वेंस हमको दिया हुआ है। जैसा कि हम देख सकते हैं जो पहला कंपाउंड बना है वो एसिटिलीन है, यानी ये एसिटिलीन का प्रिपरेशन पूछा हुआ है। वाटर के साथ ये प्रिपरेशन है तो जाहिर सी बात है कैल्शियम कार्बाइड ही है जो फेमस प्रिपरेशन है एसिटिलीन की। तो एक्स हुआ हमारा कैल्शियम कार्बाइड और बना हमें मिला हमें एसिटिलीन। एसिटिलीन के ऊपर वाटर का एडिशन रिएक्शन है एसिड और कैटलिस्ट के प्रेजेंस में, तो जाहिर सी बात है एक साइड में क्योंकि दोनों जो सी एच हैं बराबर हैं, एक में एच जुड़ेगा दूसरे में ओ एच जुड़ेगा और हमको मिलेगा इस तरह का अनसैचुरेटेड अल्कोहल यानी इनॉल जो कि विनाइल अल्कोहल है। ये अनसैचुरेटेड है और साथ में अनस्टेबल भी है, इसलिए इसमें टॉटोमेरिज्म होगा, यानी ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में और ये जो हाइड्रोजन है वो इस सी एच टू पर जाएगा और उसे सी एच थ्री में चेंज कर देगा, परिवर्तित कर देगा। इस तरह से हम देख सकते हैं कि इस इनॉल से, इनॉल क्यों, क्योंकि ये डबल बॉन्ड और ओ एच है तो इन और ऑल, इस इनॉल से हमको ये कार्बोनाइल कंपाउंड जो कि यहाँ पर, यहाँ पर ये हाइड्रोजन है इसलिए ये एल्डिहाइड मिला। अगर यहाँ एल्काइल ग्रुप होता तो ये कीटोन होता। तो ये कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म या एल्डो इनॉल टॉटोमेरिज्म यहाँ पर बना है और एसिटल्डिहाइड हमको उत्पाद के रूप में प्राप्त हुआ है। तो this is Y और ये था एक्स। अब इसका इथिलीन ग्लाइकॉल के साथ रिएक्शन करवाया है और साइक्लिक एसिटल मिलता है इससे। ये बहुत फेमस रिएक्शन है, आपको पता ही है। तो जेड जो है ये साइक्लिक एसिटल है। इस तरह से ये क्वेश्चन बहुत इजी था और डायरेक्ट था, हमने इसको सॉल्व किया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बड़ा इंटरेस्टिंग है। 2009 में ये क्वेश्चन आया था एक बार और फिर 2019 में भी ये क्वेश्चन रिपीट हुआ था और इसमें Isoelectric point पी आई को फाइंड आउट करने के लिए कहा गया था। हमने इससे पहले आपको एमिनो एसिड के Isoelectric point को कैसे निकालते हैं उन स्थिति में जब एमिनो एसिड में साइड चेन में कोई फंक्शनल ग्रुप हो, जैसे एन एच टू हो या कोई और फंक्शनल ग्रुप हो, ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं, किस प्रकार से Isoelectric point निकालते हैं, उसका तरीका हमने बताया था और क्यों निकालते हैं वो एक्सप्लेन भी हमने कर दिया था। देखिए इन्होंने लाइसिन कहा हुआ है और पी के वैल्यूज़ जो अल्फ़ा एन एच थ्री ग्रुप का वो आ, है वो उन्होंने दिया हुआ है eight point nine five, side chain का दिया हुआ है इन्होंने टेन पॉइंट फाइव थ्री और सी ओ ओ एच का दिया हुआ है टू पॉइंट वन एट। जो रूल आपको याद रखना है और इम्पॉर्टेंट है वो ये कि अगर साइड चेन में नाइट्रोजन है, या साइड चेन में कौन सा ग्रुप है, नाइट्रोजन वाला ग्रुप है तो नाइट्रोजन है, तो use upper two P K values to find P I. जो पी के ए वैल्यूज़ दिए हुए हैं, तीन दिए हुए हैं, उनमें से दो जो बड़े वैल्यूज़ हैं, अपर वैल्यूज़ हैं, उनका इस्तेमाल करके एवरेज निकाल के हम पी आई वैल्यू निकालते हैं। ये इसका रूल है और क्यों है इसका एक्सप्लेनेशन हमने पहले आपको वीडियो में दिया हुआ है। सेम टू सेम जो है 2019 में भी यही क्वेश्चन आया था और इसको इस तरह से बना के दिखाया गया था। देखिए ये साइकोलॉजिकल प्रेशर होता है जो बिल्डअप किया जाता है। आपको ठंडे दिमाग से एमसीक्यूज़ को सॉल्व करना है। कॉम्प्लिकेटेड से दिखने वाले जो क्वेश्चंस होते हैं उनका आंसर भी काफ़ी सिंपल होता है। तो ये इन्होंने पीआई निकालने के लिए बोला हुआ है और ये तीन वैल्यूज़ दिए हुए हैं यहाँ पर। आपको मालूम है कि साइड चेन में एन एच थ्री है, यानी nitrogen N H three plus है। एन एच थ्री प्लस इसलिए क्योंकि पी के वैल्यू निकालना है, तो इसीलिए एन एच थ्री प्लस के रूप में ही पी के वैल्यू निकाला जा सकता है। वैसे साइड चेन अगर कहें तो ये एन एच टू था, प्रोटोनेटेड हुआ तभी वो उसका पी के वैल्यू निकाल सकते हैं। खैर, तो अब देखते हैं two point two, nine point one and ten point five. क्योंकि साइड चेन में नाइट्रोजन है इसलिए हायर वैल्यूज़ को लिया, उनका एवरेज निकाला और वैल्यू आया 9.8। सो इजी। तो इससे आप देख सकते हैं कि एमसीक्यूज़ करने से आपको थ्योरी के साथ साथ आप एमसीक्यूज़ को प्रैक्टिस करते जाएं, जिससे एग्जामिनेशन में आपको काफ़ी फ़ायदा होता है। आइए देखते हैं Grignard रिएजेंट किस तरह से रिएक्ट करते हैं अगर alpha beta unsaturated carbonyl compound हो तो। अगर ऐसी स्थिति में यहाँ कार्बोनाइल ग्रुप के आसपास स्टेरिक हिंड्रेंस या त्रिविम बाधा कम है तो सी डबल बॉन्ड ओ पे ही Grignard रिएजेंट का एडिशन होता है और हाइड्रोलिसिस करने पर आप देख सकते हैं अल्कोहल प्राप्त हुआ। यदि यहाँ पर स्टेरिक हिंड्रेंस ज़्यादा होती है तो वन फोर एडिशन होता है और जिसके नतीजन ओवरऑल नतीजा ऐसा दिखेगा कि डबल बॉन्ड जो है वो सिंगल बॉन्ड में परिवर्तित हो गया। इस बात को अपने को ध्यान में रखना है। सेकंड है कि Grignard रिएजेंट का नाइट्राइल के साथ किस तरह से रिएक्शन होता है। आप देख सकते हैं नाइट्राइल के नाइट्रोजन के साथ जो एम जी है वो आके जुड़ गया है और कार्बन के साथ जो एल्काइल ग्रुप है वो इस कार्बन के साथ यहाँ पर जुड़ गया है और जब उसका हाइड्रोलिसिस करते हैं तब यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ आ जाता है। आप देख सकते हैं कि इस तरह से कीटोन एज अ प्रोडक्ट मिला है और बीच में जो इंटरमीडिएट है वो कीटामीन यहाँ पर बना हुआ है। तो अपने को ध्यान रखना है ये सारी बातों को।
आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे स्क्रीन पे है। The major product, major product formed in the reaction of butane, butane nitrile with phenyl magnesium bromide. ये Grignard रिएजेंट है, ये नाइट्राइल है और उसके बाद उसका एसिडिफिकेशन किया जाता है, तो मेजर प्रोडक्ट क्या होगा। अभी हमने देखा कि ब्यूटेन नाइट्राइल यानी वन टू थ्री और फोर, ये चार कार्बन है और ये देखिए वन टू थ्री एंड फोर, ये चार कार्बन है। तो ये हमारे पास ऑप्शन दिए हुए हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ब्यूटेन नाइट्राइल के साथ फिनाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड यानी Grignard रिएजेंट का जब एडिशन होगा तो हर हालत में हाइड्रोलिसिस के बाद कीटोन या कार्बोनाइल ग्रुप मिलेगा। तो ये दोनों ऑप्शंस तो जैसे ही हमने एन एच टू देखा तो वो कैंसिल होगा क्योंकि C double bond O product के रूप में बनेगा। अब हम गिनते हैं कि इन दोनों में क्या फ़र्क है। ये इन दोनों में एक सी एच टू का फ़र्क है और हमें मालूम है कि ये जो फिनाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड है उसका पीएच जो है वो इधर जुड़ा है और इस कार्बोनाइल, इस नाइट्राइल कार्बन के साथ, और ये जो बाकी जो ब्यूटेन नाइट्राइल का जो सी थ्री चेन है वो इंटैक्ट है, उसमें कोई चेंज नहीं आया है। तो उसका मतलब यहाँ कार्बन की संख्या एक दो तीन चार, एक कार्बन की संख्या ज़्यादा है तो ये नहीं है। और ओवरऑल रिएक्शन ये जो आपको है दिखाया गया है, और क्योंकि इसमें एक कार्बन ज़्यादा है तो ये भी गलत है, ये एन एच टू है गलत है, एन एच टू है गलत है, तो this is the correct option, option number A. Reaction इस तरह से हुई है जो कि आप स्क्रीन पे देख ही रहे हैं। ये ब्यूटाइन, ब्यूटेन नाइट्राइल लिया है और Grignard रिएजेंट के साथ रिएक्शन करवाया है, कार्बन के साथ ये कार्बन कार्बन बॉन्ड बना है, ये ग्रुप जाके कार्बन पे लगा है, मैग्नीशियम जाके एन एच नाइट्रोजन पे लगा है, नॉट एन एच, नाइट्रोजन पे जाके जुड़ा है और उसका एसिडिफिकेशन किया तो हमको इस तरह से कीटोन प्राप्त हुआ। सो ये आंसर था direct easy question. The correct order of PK of the following compound is, देखिए पीके वैल्यू पूछा है यानी एसिड की बात करी है। एसिड एच ए, इसका जब आयोनाइजेशन होता है तो वो प्रोटॉन देता है और देता है एक कॉन्जुगेट बेस। ये जो कॉन्जुगेट बेस है जितना अधिक स्टेबल होगा आयोनाइजेशन उतनी आसानी से होगा, जितना आयोनाइजेशन होगा उतना प्रोटॉन बनेगा। यानी ये कितना स्टेबल है कार्बनायन जो सॉरी ये जो कॉन्जुगेट बेस है जो कि एनायन है जिसके ऊपर माइनस चार्ज है, ए माइनस जो इसमें से कॉन्जुगेट बेस बना है उसकी स्टेबिलिटी अगर ज़्यादा है तो Acidity ज़्यादा होगी। तो ये बात अपने को ध्यान में रखनी है। अब दूसरी बात यह है कि क्योंकि ये कॉन्जुगेट बेस माइनस चार्ज लिए हुए है, कॉन्जुगेट बेस के माइनस चार्ज ही होता है, तो इसका स्टेबिलिटी कब आएगा? जब इसका जो माइनस चार्ज है ये विस्थापित हो जाएगा, डीलोकलाइज हो जाएगा मीजोमेरिज्म या रेजोनेंस के द्वारा, या फिर कोई इलेक्ट्रॉन आकर्षी ग्रुप लगा हुआ हो जो इससे मीजोमेरिज्म के द्वारा, इंडक्टिव इफेक्ट के द्वारा, रेजोनेंस के द्वारा इलेक्ट्रॉन के इसको खींच ले और इसके इलेक्ट्रॉन के डेंसिटी को, इसके इलेक्ट्रॉन के सांद्रता को घटा दे या फैला दे पूरी संरचना में। जितना अधिक जो माइनस चार्ज है संरचना में फैल जाएगा, स्थायित्व उतना अधिक होगा, और जितना स्थायित्व अधिक होगा ये एच ए उतना ही आसानी से आयनाइज होके एच प्लस और ए माइनस देगा, यानी Acidity उतनी ही ज़्यादा होगी। तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए पहले एक बार हम इस एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। देखिए पी के वैल्यू ज़्यादा है अगर Acidity है कम, और उसी तरह से Acidity अगर ज़्यादा है तो पी के वैल्यू होगी कम, यानी ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। हमें फिनॉल दिया हुआ था तो उसका आयनाइजेशन अगर होता है वो प्रोटॉन दे देता है, अगर आयनाइजेशन हो जाता है तो फिनॉक्साइड आयन बनेगा। इसी तरह से ये आयन्स बनेंगे जो हमें वहाँ एग्जाम्पल दिए हुए थे क्वेश्चन में, उनके आयनाइजेशन के द्वारा ये कॉन्जुगेट बेसिस बनेंगे। अब हम देखते हैं कि जितने ज़्यादा ये स्थायी होंगे उतनी ज़्यादा उसकी Acidity होगी, उतनी ज़्यादा मात्रा में आयोनाइज होंगे और H plus बनेगा, और उसका मतलब Acidity ज़्यादा होगी। Acidity ज़्यादा होगी, P K down, P K A का वैल्यू जो है वो डाउन या लेस होगा। ये फिनो फिनॉक्साइड आयन है, आप देख सकते हैं ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे मीजोमेरिज्म के द्वारा जो माइनस चार्ज है वो डिलोकलाइज हो गया। यहाँ जो है N M E two group है, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है, और ये जो मिथाइल ग्रुप है वो इंडक्टिव इफेक्ट के द्वारा नाइट्रोजन की ओर अपने इलेक्ट्रॉन्स धकेल रहे हैं। तो ये नाइट्रोजन जो है वो मीजोमेरिज्म के द्वारा यहाँ ऑर्थो और पैरा पे माइनस चार्ज अपना भेजता है। साथ ही साथ हम देख सकते हैं यहाँ पर माइनस चार्ज है, ये इलेक्ट्रॉन इंडक्टिव इफेक्ट के द्वारा भी दे रहा है। तो यानी जो वलय में या जो ऑक्सीजन के ऊपर माइनस चार्ज है उसको और ज़्यादा ये बढ़ा देता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन दे रहा है। तो ऐसे में ये होगा अनस्टेबल और आयोनाइजेशन या इससे संबंधित जो एसिड आप जो ओ OH था उसका आयोनाइजेशन नहीं हो पाएगा आसानी से, यानी इसकी Acidity होगी काफ़ी कम क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन दाता समूह है।
दूसरा हम देख लेते हैं कि अगर एन ओ टू ग्रुप जुड़ा हुआ है, एन ओ टू ग्रुप जो है प्रबल इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह है, यानी ये माइनस चार्ज है वो डिलोकलाइज हो रहा है इस तरह से मेसोमेरिज्म के द्वारा, और इसके साथ ही जो एन ओ टू ग्रुप है वो उस माइनस चार्ज को अपनी ओर खींच ले रहा है, यानी माइनस चार्ज को वो डीलोकलाइज या विस्थापित होने में मदद कर रहा है। यानी इस तरह से जो आयन होगा वो इसके नाइट्रो ग्रुप के कारण और भी ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, जो कि फिनॉल में ये स्थिति नहीं थी। और यहाँ जो N M E two group था उसके इसके विपरीत स्थिति यहाँ थी, जो ये अनस्टेबल था ये ज़्यादा स्टेबल होगा, ये ज़्यादा स्टेबल होगा, यानी इससे संबंधित जो एसिड है जहाँ पर ओ एच यहाँ लगा हुआ था उसका Acidity ज़्यादा हो, उसकी Acidity ज़्यादा होगी। लास्ट हमारे पास एसिटिक एसिड है। एसिटिक एसिड में आप देख सकते हैं C H three C O O H है, जब उसका आयनाइजेशन होगा तो सी ओ माइनस यहाँ पर ओ माइनस लगेगा, और ये जो माइनस है इसके साथ रेजोनेंस कर रहा है, तो यानी ये इस तरह से इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज हो रहा है, ये ओ के ऊपर भी माइनस आ जाता है, लेकिन इसके बावजूद भी जो सी एच थ्री ग्रुप है वो प्लस आई प्रभाव के द्वारा इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करता है, जबकि यहाँ इलेक्ट्रॉन है माइनस चार्ज है और उसको ये बढ़ावा देता है, यानी डिस्टेबलाइज करता है। तो ये जो एसिटिक एसिड है वो भी एक अच्छा एसिड इसलिए नहीं है क्योंकि एसिटेट आयन में इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह ना होकर ये इलेक्ट्रॉन दाता समूह है। तो ये सारी चीज़ें हैं और इनको देखते हुए हम तय करेंगे कि Acidity और Acidity और पी के वैल्यूज़ क्या हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने जानी और हमने ये सारे ऑप्शंस हमने देखा और पहले एनालाइज करते हैं कि इन सभी में सबसे ज़्यादा कम Acidity किसकी होगी। सबसे ज़्यादा कम Acidity नंबर टू की होगी, यानी इसकी पी के ए वैल्यू सबसे हाई होगी। तो Acidity कम, पी के हाई, पी के टू की हाई, इन्होंने पी के पूछा हुआ है, हाईएस्ट किसकी है, यहाँ पर दी हुई है हाईएस्ट और यहाँ पे दी हुई है, यहाँ पर थ्री के पी के वैल्यू दी हुई है हाई और यहाँ पर फोर की, यानी ये दोनों ऑप्शंस हमने कैंसिल किए। उसके बाद हम देख लेते हैं कि सबसे स्टेबल इन चारों में कौन सा होगा, जो जिसकी Acidity ज़्यादा होगी तो उसकी पी के ए वैल्यू जो है वो कम होगी। तो कौन सा है इसमें से, ये देखिए नाइट्रो ग्रुप वाला जो एसिड था उसकी जो पी के वैल्यू है वह सबसे Acidity क्योंकि सबसे ज़्यादा है तो इसकी पी के वैल्यू सबसे कम होगी। तो ये देखिए फोर थर्ड जो है उसकी पी के वैल्यू सबसे कम होनी चाहिए, तो इन दोनों में से किसमें है, इसमें थर्ड में इसकी पी के वैल्यू सबसे कम है, तो this is the correct answer option B, ये गलत हो गया। जब हमने आपको समझाया था Acidity के बारे में तब हमने यहाँ सी ओ ओ एच की जगह यहाँ पर ओ माइनस यानी ओ एच को लेके समझाया था, और आप यहाँ जो आपको दिया हुआ है सी ओ ओ माइनस है, तो ज़्यादा अंतर नहीं है, यहाँ पर सी ओ ओ और ओ माइनस होगा और बेंजीन रिंग होगी और इसके यहाँ पर एन ओ टू ग्रुप होगा। तो ये जो इसका डिलोकलाइजेशन इस पूरे रिंग पर इस तरह से ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे होगा, और जैसे ही ये चार्ज यहाँ यहाँ और यहाँ माइनस चार्ज ये डीलोकलाइज हो जाएगा, और जैसे ही यहाँ पर और पैरा पोजीशन पे माइनस चार्ज आएगा, नाइट्रो ग्रुप जो है वो अपने मीजोमेरिम, मीजोमेरिज्म की वजह से इलेक्ट्रॉन्स को और डीलोकलाइज कर देगा। तो अगर हम इन सभी की बात करें, चाहे यहाँ ओ एच होता या सी ओ ओ एच, इसकी जो Acidity है इन सभी में सबसे ज़्यादा ही होती। So the option answer is option B. So I hope this video was useful to you. Thank you for being with me.